दोस्तों, आज के टाइम में आप ये बताइए कि टाइमिंग की प्रॉब्लम किसको नहीं है। ज़्यादातर सभी को टाइमिंग की प्रॉब्लम रहती है और लोग कमेंट्स कर करके ये मान लीजिए थक गए हैं। रेगुलर हमको इतने कमेंट्स आ रहे हैं कि सर कोई ऐसा नुस्खा बता दीजिए जो हम घर पे बना पाएँ और उससे हम अपने सेक्स पावर को बढ़ा पाएँ। साथ ही कुछ लोगों के कॉल्स आए हैं, व्हाट्सएप पे भी लोग बात कर रहे हैं। तो कई लोगों की तो ये मतलब बात सामने आई है, वो ये कहते हैं कि हम बिस्तर पर जाते हैं, एक दो मिनट टिकते हैं, ज़्यादा देर कर नहीं पाते हैं, शर्म महसूस करते हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशानी चल रही है, बीवी से आंख नहीं मिला पाते हैं और भी कई सारी ऐसी बातें चल रही हैं। तो दोस्तों, ऐसे लोगों के लिए आज मैं एक ऐसा नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ जिसका इस्तेमाल करके वो लंबे समय तक बिस्तर पर बने रहेंगे और अपने पार्टनर को पूरी तरह से संतुष्ट कर पाएंगे। दोस्तों, इस नुस्खे का इस्तेमाल वो दो लोग भी कर सकते हैं जिन्होंने हस्तमैथुन ज़्यादा कर लिया है, मास्टरबेशन कर लिया है, उसमें लगे रहते थे, अब जो है नसें वगैरह कमज़ोर हो गई हैं और अब जो एक दो मिनट करते हैं और एकदम गिर जाते हैं, या फिर वे लोग जिनकी उम्र तीस से ज़्यादा हो गई है, जल्दी थक जाते हैं, कुछ कर नहीं पाते हैं या खान पान सही नहीं है, वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही इसका इस्तेमाल शुगर के पेशेंट भी कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर जो मीठा मिलाया जाएगा वो मीठा इसके अंदर वो इस्तेमाल ना करें, बिना मीठे के ही इसका इस्तेमाल करें। चलते हैं दोस्तों नुस्खे की तरफ के नुस्खा क्या है। लेकिन नुस्खा बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करके हमारा उत्साह बढ़ाइए, जिससे हम ऐसी वीडियो और आपके लिए लेकर आएँ। और साथ ही दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ घंटी को जरूर दबा दें, जिससे हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों इसमें आपको क्या लेना है, सबसे पहले दोस्तों इसमें आपको लेना है सूखा आंवला, ये आपको पंसार की दुकान से आसानी से मिल जाएगा। दूसरा लेना है गोखरू, ये भी आपको पंसार की दुकान से मिलेगा। तीसरा लेना है कौंच के बीज, और चौथा लेना है आपको सफ़ेद मूसली, और पांचवा गुडूची के बीज। ये सभी आपको करीब 50-50 ग्राम लेने हैं, यानी 50 ग्राम सूखा आंवला, 50 ग्राम गोखरू, 50 ग्राम कौंच के बीज, 50 ग्राम सफ़ेद मूसली, 50 ग्राम गुडूची सत्व। ये पांचों चीज़ों लेने के बाद आपको इन पांचों चीज़ों में जो एक चीज़ और मिलानी है वो है लेनी है आपको मिश्री। मिश्री आपको इन सभी के वजन के बराबर लेनी है, यानी इनका वजन बैठेगा 250 ग्राम, तो 250 ग्राम ही आपको मिश्री लेनी है जिनको शुगर नहीं है, और जिनको शुगर है वो मिश्री ना लें। अब दोस्तों आपको करना ये है कि इन सभी चीज़ों को बारीक पीस लें और मिश्री को भी साथ में ही पीस लें और इसका चूर्ण बना लें किसी ग्राइंडर में या मिक्सर में या फिर इमाम जस्ते वगैरह में। उसके बाद इसको किसी शीशी या डिब्बी में भर के रख लें।
अब दोस्तों आपको करना ये है कि एक चम्मच देसी घी मिले हुए गर्म दूध के साथ एक चम्मच इसको रोज़ाना इस्तेमाल करना है।
यानी एक चम्मच
सुबह और एक चम्मच शाम रेगुलर अगर आप इसका इस्तेमाल कर लेते हैं तो दोस्तों इससे आपकी जो मर्दाना ताकत की कोई भी प्रॉब्लम है वो दूर होती है और साथ ही साथ दोस्तों इससे आपका सेक्सुअल स्टेमिना भी बढ़ता है, जिससे आप लंबे समय तक बिस्तर पर बने रहते हैं, अपने पार्टनर को पूरी तरह से संतुष्ट कर पाते हैं। दोस्तों इसका जो इस्तेमाल आपको करना है वो आपको करीब 40 दिन तक रेगुलर करना है। इसका जो फ़ायदा है वो तो आपको करीब 15 दिन के अंदर ही मिल जाएगा, लेकिन आपको जो इसका इस्तेमाल करना है वो पूरे 40 ही दिन करना है, जिससे ये जो प्रॉब्लम है ये जड़ से ख़त्म हो जाए और आपका जो सेक्सुअल स्टेमिना है वो पूरी तरह से बिल्ड हो जाए। साथ ही अगर आपको कोई भी दवाई मंगानी है, अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे कॉल करिए, दवाइयाँ मंगाइए। ये किसी भी कंपनी का नंबर नहीं है, यहाँ से आपको प्योर आयुर्वेदिक और जड़ी बूटियों से मिली हुई दवाइयाँ मिलती हैं जो बहुत ही कम रेट में आपको अवेलेबल हो जाती हैं। सो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें, इससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।